बड़ी योजना है उनको टेंडर निकाल दिया गया क्योंकि बड़ी योजना से कुछ मिल रहे हैं लेकिन जो छोटी योजना है 25 लाग से नीचे का योजना एक साल हो गये लेकिन आध तक टेंडर नहीं हुए हैं मैं तो इतना कहूं कि लगातार आशा लकड़ा भरस्टचार के खिलाप आवाज उठाई हैं पिछले दिनों भी आपने देखा होगा सब लोग कला बिल्ला लगा के घूम रहे थे नुक्ति वर्ष में जब राजी के बिरोजगार अखबारों को खोल कर नुक्ति से संबंदित खबरें की तलाश में हर रोज चाय के साथ अखबार पलटने लगें तब हर सुबह किसी घृटाले को लेकर खबरे में अखबार में खबरे आने लगती है ऐसा क्यूं है और अब आपने जिकर की और 22 करोड़ का गोटाला क्यूं है और यह गोटाले बार-बार क्यों सामने देखने को मिल रहे है और क्या है इसके बारे में विस्तार से सबसे बड़ी बात है हमारा अभियंतरन साखा है अगर बात करते हैं तो कई योजना बिकास का काम वहां से एक अभियंता ने, कारेपालक अभियंता ने, जहां 2 करोड़ के लगभग का काम हुआ है 2 करोड़ सेबब का, वहां उन्होंने पेमिंट सेटिपिकेट 22 करोड़ का दे दिया है, और यह कही ना कही भरस्ट अचार को दिख रहा है और भरस्ट अचार सब के सामने दिखाई तीन वित्य वर्स का योजनाओं के बारे में जानकारी मांगी तो हमारे पास रिपोर्ट ताये कि इतना इतना योजना भी काम चल रहे हैं लेकिन जो 25 करोड से नीचे 25 लाग से नीचे का योजना है उनका कोई कामिलोग ने नहीं किया है एक साल पूरा हो गया हमारा जितने भी जन परतिनीधी है जो गली मुहले में काम करते हैं विकास योजना होती सब कोई लोग रोक रखे थे क्योंकि बड़ी योजनाओं को काम करने से क्या होता है सब को मालूम है जो दिख गया तो इससे भरस्टाचार के लिए एक मेर होने के नाते मैं लगातार इस पर विषय उठाते गई हूं और लगातार उठा भी रही हूं और इस मामले पर जो 22 करोड का पेमेंट सेटिपिकेट दिया गया है उस विषय पर जाच के लिए माननीय मुख्यमंत्री को माननीय विभाग्य सचिव को और अपने नगरायुत को पत्र अगरायुत को निर्देश दिया है और जात जब हो जाएगी तो दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा कहते हैं कि भरस्टचार करने से कोई छुपा नहीं रहता है मैं लगातार उसके लिए आवाज उठाते रही हूं आपने देखा होगा जब मैं भरस्टचार के बिशे पर आवाज उठाई तो लोग यहां अंदुलन करना सुरू कर दिये थे कहते हैं सत्य परेसान हो सकता है पराजित नहीं होगा मैं क्या हमारे दर्शकों को आप खुल कर बताएंगे कि जो दो करोड की राशी थी रकम ती उसको 22 करोड का बना दिया गया सरकारी कर्मचारी भी विभा के सरकारी कर्मचारी भी इसमें सनली पाए गया क्या है मतलब तमाम 22 करोड में कौन सा प्रोजक्ट है उस प्रोजक्ट के बारे में अगर आप बताएं देखे मैं आपको बता दू कि यह रोड बनने का था 22 करोड का योजना उसमें अगर देखा जाए तो तीन योजना है एक है दिभ्यान मोटर से प्रगती बिहार होते तीसरा है जैसीस स्टेडियम के सामने से आदर्शनगर होते हुए स्टेडियम तक बिटूमिनस सड़क का निर्वान 2.25 करोड का ये योजना था ये फिनों मिलागर के 2.25 करोड का ये लेकिन ये कहीं न कहीं इन्होंने गड़बड किये हैं और 22.56 करोड पेमेंट सर्टिप करने के आओ सकता हैं इसमें संभु सिंग है ठेकेदार और सर्टिपिकेट देने वाले हमारा इंजिनियर है रमेश कुमार सिंग तो हमने इसलिए कहा कि विभागये मंत्री मुख्य मंत्री ही है और विभागये सचिव को और नगरायुत को जाच के लिए हमने पत्रचार कर इस तरह सरकारी कर्मचारियों का इतने बड़े घोटाले में 2 करोड की रकम थी और मतलब उसे 22 करोड कर देना सरकारी कर्मचारी इसमें शामिल हुए हैं क्या कारवाई हो सकती है और आप क्या कारवाई मुख्यमंतरी से कहेंगी करने के लिए जांच करें जांच के समय जो पाया जाएगा उस पर जो भी घोटाला किये हैं ऐसे लोग को कड़ी से कड़ी करवाई करें पेको लगता है की जाश हो पाएगा है चूकि हर बार तो जा शोता है गोटाले उजागर होते हैं और इसके बाद पटा चलता है की घोटाले अपने वस्ते में चले गए इतनी बड़ी रकम सरकार बर-बर कह रही है की पैसे नहीं है पैसे नहीं हम निक्तिशाद इसले नहीं कर पा रहे हैं खा जाने में पैसे नहीं और लूट चल रहा है राज में क्या कहेंगे जो सबसे बड़ी बात है कि कहीं न कहीं ये सामने आई है और मैं लगातार नगर निगम में जितने भी जो गोटाले हो रहे थे या गड़बड़ी हुई है तो उनको मैंने उजागर करने का प्रयास किया है और उनका समाधान भी हुआ है मैं 2014 से लेकर के अब तक कि अगर बात करती हूँ तो लगातार मैंने इसे गलतियों को पकड़ा है और उनको जाच भी हुआ है और परमानित भी हुए और उनको पर करवाई भी हुए है उसी तरह से आज भी ये विसे जो मैंने उठाया और अख़वार और मेडिया के माध्यम से जो विसे उठे हैं 22 करोड पेमेंट सर्टिपिकेट देने का तो इस पर भी जाच हो इस तरह का सिर्फ एकी है कि और भी हो सकता है इस पर जाच हो और कड़ी से कड़ी करवाई हो ताकि ये सुधर जाए और निगम का काम चाहे किसी भी विभाग का काम अच्छे से हो पाए अगर आगे कुछ हो नहीं पाता है इसमें मुख्यमंत्री का रहले तक बात पहुचती है आपने कहा कि हम पत्रचार भी कर रहे हैं मुख्यमंत्री महोदय को इसके बाद भी अगर जाच नहीं होती तो आगे क्या गुणजाईश परचती है फिर आपके सामने क्या विकल पहले तो अपना विभाग्य मंत्री और विभाग्य सचीव से पत्रचार करेंगे नहीं होगी तब आगे का आगे बताया जाएगा मतलब उमीद है ना कि कुछ हो पाए पूरा उमीद है मैं तो इतना कहूं कि लगातार आसा लकड़ा परस्टाचार के खिलाप आवाज उठाईए पिछले दिनों भी आपने देखा होगा सब लोग कला बिल्ला लगा के घूम रहे थे तो ये कहीं ना कहीं एक आवाज को दबाने का कोशिस किया जा रहा था मैं इसके लिए लगातार आवाज उठाए मैं ये भी बताना चाहती हूँ बड़ी योजना है उनको टेंडर निकाल दिया गया क्योंकि बड़ी योजना से कुछ मिल रहे हैं लेकिन जो छोटी योजना है 25 लाग से नीचे का योजना एक साल हो गये लेकिन आज तक टेंडर नहीं हुए है तो ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य की बात है इसलिए जांच होनी ही चाहिए और जांच पर जो दोसी होंगे उस पर करवाई होनी ही चाहिए ये व्यवस्था का तकाज़ आप देखिए कि राज में राजसों में पैसा बचा नहीं है इस चालू वितवर्ष में मातर 33 परतीशत ही वसुली हो पाई है एक तरफ मंतरी के घर बन रहे हैं सतर करोड में नुक्ती वर्ष में नुक्ती नहीं हो पा रही है और दूसरी तरफ जो घोटाले हैं उसकी खबरें हर रोज आ रही है अब इस विवस्था के बीच जो केंद्रिय विवस्था है इस बीच अब वो क्या काम करती है ये देखना दिलचस्प होगा आप देख रहे हैं तो फॉलो अप में हूँ आपके साथ आकाश और कैमरे के पीछे हैं रिशब कॉतम